Separation of Substances मतलब मिली हुई चीजों को अलग करना। अच्छा, मिली हुई चीजों को अलग क्यों करेंगे हम? तो देखिए क्यों करेंगे। कभी आपने चाय की पत्ती को चाय में से अलग करा है? क्यों करते हैं हम चाय की पत्ती को अलग? ताकि टेस्ट अच्छा आए चाय का और पत्तियां मुंह के अंदर ना आ जाएं। और देखिए क्या करते हैं हम, आपने कभी ऐसा देखा है दलिया वगैरह या कोई ऐसी चीज आप खा रहे हो जिसके अंदर कोई सब्जी वगैरह जिसके अंदर मिर्चें वगैरह आ गई हो, तो आप मिर्चे को अलग कर लेते हैं ना अपने हाथ से, तो क्यों करते हैं उसे आप सेपरेट? ताकि आपको बहुत ज्यादा तीखा ना लगे, है ना। तो फायदे होते हैं चीजों को अलग करने के। वैसे ही देखिए बटर को निकाला तो क्या करा, दूध में से अलग-अलग चीजों को निकाल लिया हमने, उससे फायदा क्या हुआ, बटर मिला उससे हमें, कभी दही मिली तो कभी घी मिला, है ना। अब इसी के लिए एक्टिविटी वन में इन्होंने पूछा है कि कुछ रोजमर्रा की जिंदगी में जो हम सेपरेशन देखते हैं चीजों की, वो ऑब्जर्व करिए आप, है ना, और ये बताइए कि उन सब की वजह क्या-क्या होती है और उसके लिए हम करते क्या हैं। बता दिए, बहुत आसान है। अब ये बताइए कि ऐसा क्यों करा जाता है और जो उनके बाद अलग चीजें हम करते हैं उन चीजों का हम करते क्या हैं। बहुत आसान है। पहले नंबर पे देखिए क्या बोल रहे हैं ये, सेपरेट स्टोन्स फ्रॉम राइस, मतलब चावल में से पत्थरों को निकालना। अब जाहिर सी बात है स्टोन्स हमारे लिए हार्मफुल रहते हैं खाने के लिए, तो इसलिए हम उसे निकालने के लिए प्रोसेस करते हैं और उसके बाद उन स्टोन्स को या इंप्योरिटीज को फेंक देते हैं। अब सेकंड में पूछ रहे हैं churning milk to obtain butter, मतलब बटर निकालना मिल्क में से। क्यों करते हैं? ताकि दो कंपोनेंट्स को मिल्क के अलग-अलग कर सकें, बटर को अलग करेंगे और उसके पानी को अलग करेंगे, दोनों का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो ये आएगा और इसके बाद उस दोनों चीजों का इस्तेमाल हम करेंगे, ठीक है। फाइनल वाला आप देख ही सकते हैं, सेपरेट टी लीव्स क्यों करेंगे हम? जाहिर सी बात है to remove non useful components, है ना, जिसका हम इस्तेमाल नहीं करते, और उसके बाद उस सॉलिड पार्ट को हम फेंक देंगे। अब सेपरेशन के कुछ मेथड्स दे रखे हैं जिसमें से सबसे आसान है हैंड पिकिंग। हैंड पिकिंग बहुत ही बेसिक सा है, हाथों से या कहें तो अपने हाथों से चीजों को अलग कर लेना। जैसे होता है ना चुनना वगैरह, चावल वगैरह चुनते हैं कभी कभार घर में, या फिर आपको मान लीजिए कोई डिश मिली उसके अंदर मिर्चें पड़े हुए हैं, तो आप मिर्चों को अलग कर लेते हैं खाने में से, फिर खाना खाते हैं, तो उसी को बोलते हैं हैंड पिकिंग। नेक्स्ट देख लिए क्या है, थ्रेशिंग। अब थ्रेशिंग भी बहुत आसान चीज है। कहते हैं कि आपने कभी आम या फिर अमरूद वगैरह तोड़े हैं पेड़ों पे से, उसे आप आराम से तोड़ सकते हैं एक हाथ से, क्योंकि बहुत बड़े साइज के होते हैं। गेहूं के दाने को अलग कर सकते हैं, या फिर जो कहीं पे छोटे-छोटे दाने हो ना, तो उन्हें आप पूरी लड़ी में से अलग कर सकते हैं। एक बात बताइए, आपने कभी मैंगोस को पेड़ से तोड़ा है या फिर अमरूद को? उसे हाथों से तोड़ना आसान है, पर सोचिए गेहूं के दाने जो हैं एक छोटी-छोटी सी लड़ी पे बहुत सारे दाने लगे होते हैं और बहुत छोटे-छोटे से होते हैं। अगर हम अपनी उंगलियों से उसे निकालना शुरू करें तो घंटों लग जाएंगे जरा जरा सी दानों को इकट्ठा करने में। तो उसका क्या तरीका है, पूरी लड़ी को लेंगे हम, गुच्छे को लेंगे और पीटना शुरू कर देंगे पत्थर के ऊपर, जैसे इंसान कर रहे हैं यहाँ पे। उससे क्या हो रहा है, सारे दाने बाहर छिटक के गिर जा रहे हैं और उसे हम जमा करके पीसने के लिए भेज देते हैं आगे। उसी प्रोसेस को बोलते हैं हम थ्रेशिंग। अब देख लिया नेक्स्ट प्रोसेस है हमारा विनोइंग। विनोइंग क्या है, ये इससे भी आसान है। उसमें तो हम बस चीजों को लेते हैं ऊपर, जैसे ऊंचाई पे खड़े होके ये जो लेडी है उसे गिराना शुरू कर रही है बहुत सारे जो भी चीज है जिसे उन्हें सेपरेट करना है। उससे क्या होता है, भारी चीज तो नीचे गिर जाएगी जो हमारे काम की होगी, जो हल्की चीजें होंगी जो हमारे काम की नहीं होंगी, जो उसके अंदर के डस्ट पार्टिकल होंगे या पत्थर कंकड़ होंगे छोटे मोटे, वो सब साइड में उड़ जाएंगे। जो भी हमारा हस्क होगा वो साइड में उड़ जाएगा और जो ग्रेन्स होंगे वो नीचे आ जाएंगे। इसी को बोलते हैं हम विनोइंग। अच्छा, इस प्रोसेस को अगर हम बंद कमरे में करने की कोशिश करें तो प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसके लिए थोड़ी सी हवा भी चाहिए होती है जो कि हस्क को उड़ा सके। अब नेक्स्ट देख लिए वो है सीविंग। सीविंग क्या है, ये बिल्कुल सिंपल सी चीज है। बोलने एक जाली लीजिए, उसके ऊपर चीजें फेंकिए, जो भी हल्की जो भी होंगी पतली पतली चीजें जो हमारे काम की होंगी वो नीचे आ जाएंगी, जो मोटी मोटी चीजें होंगी जो भी मतलब पत्थर कंकड़ वगैरह होगा उसके अंदर का वो बाहर में ऐसे जमा हो जाएगा उस जाली पे। वो किस लिए यूज होता है आमतौर में, सीमेंट को सीमेंट को या फिर बजरपुर बजरी या फिर जो मोटे मोटे पार्टिकल्स होते हैं ना सैंड वगैरह, उनको छानने के लिए इस्तेमाल होता है। कंस्ट्रक्शन साइट्स में आपने देखे भी होंगे बड़ी बड़ी जालियां, इसी को हम बोलते हैं सीविंग। अच्छा, कोई लोग जो है सीविंग में और फिल्ट्रेशन में फर्क नहीं बता पाते क्योंकि दोनों में जाली का इस्तेमाल होता है, तो वो मैं अभी आपको बताऊंगा आगे। और देखिए ये भी जो है इस इसको भी हम सीविंग बोलते हैं। जो आटा होता है ना, आटे को छन्नी से छानते हैं लोग, उससे क्या होता है नीचे जो है आटा अच्छा खासा आ जाता है हमारे ऊपर, पत्थर कंकड़ जो है साइड में जमा हो जाता है इस छन्नी में। और आपने गौर करा होगा कि फिल्ट्रेशन का प्रोसेस भी कुछ ऐसा ही होता है। आपने चाय की छन्नी से चाय जो छाना होगा कभी, तो आपने क्या देखा है, उस लिक्विड में से आप उस सॉलिड को अलग कर रहे हैं। तो जब लिक्विड में से सॉलिड को अलग किया जाता है तो उसे हम बोल देते हैं फिल्ट्रेशन, छन्नी के जरिए। और जब सॉलिड में से सॉलिड अलग किया जाता है फिल्ट्रेशन से या फिर कहें तो छन्नी से, तो उसे हम बोल देते हैं सीविंग। बस इतना सा फर्क है दोनों में। अब नेक्स्ट है सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्टरेशन। ये क्या होता है, बहुत ही सिंपल सी चीज है। ये तीनों एक साथ इसलिए लिख रखा है कि अक्सर ये तीनों चीजों को एक साथ ही इस्तेमाल किया जाता है और चीजों को अलग किया जाता है। तो देख लेते हैं एक एक करके। सेडिमेंटेशन बोलते हैं कि किसी चीज का ठहर जाना, एक जगह पे बैठ जाना और जमा हो जाना। मतलब कि आपने सोच लिया एक पानी के अंदर रेत भरी हुई है बहुत सारी, थोड़ी देर आप उस पानी को ऐसे ही छोड़ दीजिए बिना टच करे तो रेत नीचे जमा हो जाएगी और पानी ऊपर आ जाएगा। तो हो गया ना दोनों अलग बिना कुछ करे ही। तो उसी को बोलते हैं हम सेडिमेंटेशन। सेडिमेंट बोलते हैं जो एक जगह पे इकट्ठा हुआ पदार्थ हो उसे हम बोलते हैं सेडिमेंट। ठीक है, यहाँ पे भी देखिए एग्जांपल दे रखा है, मिट्टी नीचे जमा हो गई है और पानी ऊपर आ गया है। अब नेक्स्ट है आपका डीकैंटेशन। डीकैंटेशन बोलते हैं कि अगर एक बार सेडिमेंटेशन हो गया किसी जगह पे तो उसके बाद ऊपर का जो पानी होगा या लिक्विड होगा उसे आप अलग कर लिए उस सॉलिड चीज से। जैसे कि देख लिया मिट्टी नीचे आ गई थी तो ऊपर का पानी अलग कर लिया इन्होंने, है ना, दूसरे ग्लास में कर लिया और नीचे की मिट्टी आ गई अलग से हमारे पास अलग अलग ग्लासों में। तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं डीकैंटेशन।
अब लास्ट आता है फिल्टरेशन। फिल्टरेशन समझ लीजिए कि दूसरे ग्लास में जो आया होगा वो पूरी तरह से तो प्योर होगा नहीं, थोड़ा बहुत इसके अंदर भी होंगी मिट्टी के पार्टिकल्स, तो उसे अलग करने के लिए एक छन्नी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें से पानी गुजारेंगे, तो जो भी थोड़े बहुत बचे हुए होंगे इसके अंदर मिट्टी के पार्टिकल वो सब उसमें फंस जाएंगे और साफ पानी हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया, तीनों का इस्तेमाल कर लिया ना हमने एक चीज को सेपरेट करने में, मिट्टी को और पानी को अलग करने में, इसलिए तीनों का नाम एक साथ था। आगे देखिए एक्टिविटी 5 में क्या कह रहे हैं। अब एक्टिविटी 5 में ये कह रहे हैं कि आप एक पॉन्ड से या फिर किसी तालाब से पानी ले लिए थोड़ा सा। अब उस पानी को एक ग्लास में रख दीजिए और ग्लास के अंदर आप उसे ना छोड़ दिए थोड़ी देर तक। अब आप क्या देखेंगे, कुछ घंटे बाद उस ग्लास के अंदर जो पानी होगा उसके अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज होंगी और वो नीचे बैठ रही होंगे सतह पे ग्लास के, और ऊपर का पानी काफी हद तक साफ हो गया होगा। जो पहले धुंधला दिख रहा होगा आपको, अब वो काफी हद तक साफ दिखने लगा होगा। अब आप क्या करिए, ऊपर का जो भी पानी है ना उसे धीरे धीरे दूसरे ग्लास में निकालना शुरू करिए उसको, है ना। नीचे जो बैठ गई गंदगी वो तो बैठ गई ग्लास में, ऊपर का जो साफ पानी है थोड़ा सा उसे बाहर निकालिए। अब उसे आपने दूसरे ग्लास में कर लिया, अब आप देखेंगे अभी भी वो काफी हद तक गंदा है, तो क्या करेंगे, कपड़ा लीजिए आप, कपड़ा, और कपड़े से उसे पार कराइए पानी को। कपड़े के ऊपर पानी डालेंगे तो दूसरी साइड से पानी काफी हद तक उससे भी साफ पानी निकलेगा आपका। जो छोटे छोटे से उसके अंदर पार्टिकल्स रह गए होंगे ना पानी के अंदर, वो भी साफ हो जाएंगे। अब कपड़े से तो आपने पार करा दिया, अब जो नया पानी आया वो भी थोड़ा बहुत उसमें गंदगी रहेगी, उसे भी आप साफ कर सकते हैं। कैसे? उससे भी एक बेहतर फिल्टर का इस्तेमाल करके, उसे हम बोलेंगे फिल्टर पेपर। ठीक है, फिल्टर पेपर खरीद के लाइए आप, उस फिल्टर पेपर से उसे पार कराइए। ठीक है, उसके बाद जो फाइनल आपका पानी मिलेगा वो काफी हद तक साफ होगा उस पॉन्ड के पानी से। तो अभी हमने बड़ी आसान तरीके से क्या कर दिया, पानी को प्योरीफाई कर दिया। और पता है आपको, इसी तरह से फिल्टर करने का इस्तेमाल किया जाता है हमारा फ्रूट जूस या वेजिटेबल जूस निकालने के लिए। और जो घर में पनीर बनती है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कैसे? दूध के अंदर थोड़ा सा जो है हम डाल देते हैं लेमन जूस, उससे क्या होता है, वो फट जाता है दूध थोड़ा सा, एक तरफ जो है पनीर साइड हो जाता है और एक तरफ पानी साइड हो जाता है। तो क्या करते हैं, उस पूरा जो होगा ना वो पूरा कंप्लीट थोड़ा सा मिक्स होता है, तो उसको हम कपड़े के अंदर डालते हैं पूरे उस दूध का जो मिक्सचर होता है उसको, तो उसमें पनीर रह जाएगा कपड़े के अंदर और पानी रिस के बाहर चले जाएगा। अब देखिए एक्टिविटी 6 में कह रहे हैं कि आप थोड़ा सा पानी ले लीजिए, पानी के अंदर थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और क्या करेंगे, उस बीकर को आप जरा हीट करना शुरू कर दीजिए। अब आप क्या देखेंगे कि पानी जो है उबलने लगा, उबलने के बाद जो है ऊपर इवेपोरेट होने लगा। ठीक है, इस प्रोसेस को जब पानी का भाप बनना है ना उसको हम बोलते हैं इवेपोरेशन। तो पानी पूरा हो जाएगा इवेपोरेट और बचेगा क्या उस बीकर के अंदर, सिर्फ नमक। तो हमने क्या कर दिया, उस चीज को अलग कर लिया, सेपरेट कर लिया। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इवेपोरेशन। और क्या आपको पता है कि इसी इवेपोरेशन टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है जो हमारे घर में नमक आती है उसे मिल, उसे बनाने के लिए। कैसे आता है?
सी वाटर जो होता है आपका, उसको लेते हैं हम और बड़े से बंकर में लगा डाल देते हैं, ठीक है। उस टंकी के अंदर ऊपर से खुला छोड़ देते हैं उसको, ताकि सूरज की गर्मी से वो इवेपोरेट हो जाए पानी। जब पानी तो इवेपोरेट हो जाएगा, नीचे क्या बच जाएगा उसके, नमक। और नमक को फिर आगे हम प्योरीफाई कर लेंगे और उसके बाद उसका इस्तेमाल करेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे तस्वीर दिखा रखी है कि कुछ गड्ढे खोद रखे हैं इन्होंने, जिसके अंदर समुद्र का पानी आता है और इसमें जो है सारा पानी समुद्र का सूख जाता है, उड़ जाता है, हवा में इवेपोरेट हो जाता है और बचता क्या है इन गड्ढों में, नमक। अब देखिए आगे लिख रखा है use of more than one method of separation. बोलते हैं कि कई बार एक से ज्यादा मेथड्स की जरूरत पड़ती है एक ही चीज को सेपरेट करने के लिए। जैसे मैंने शुरू शुरू में आपको बताया था कि अगर आपको एक पानी के अंदर नमक और रेत मिक्स करके दे दी जाए तो तीनों चीजों को आप अलग कैसे करेंगे, तो बताइए उसका जवाब यहाँ पे हमें पता लगेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कह रहे हैं कि एक से ज्यादा मेथड्स का इस्तेमाल करना सेपरेशन के लिए। कहते हैं कि जरूरी नहीं है कि एक ही मेथड का आप इस्तेमाल करके चीजों को अलग-अलग कर पाए, हो सकता है अलग-अलग स्टेप्स का इस्तेमाल करना पड़े आपको। आपको याद होगा मैंने शुरू में आपसे पूछा था कि अगर आपको नमक और रेत मिक्स करके दे दिया है तो उसे आप अलग कैसे करेंगे, हाथों से तो अलग कर नहीं पाएंगे इतने सारे सैंड को और नमक को। तो उसका तरीका यहाँ पे दे रखा है। हम पहले करेंगे उन दोनों को मिक्स, उस पूरे मिक्सचर को पानी में मिक्स कर देंगे। अब पानी में रेत तो मिक्स होगी नहीं, तो मिक्स क्या होगा पानी के अंदर, नमक मिक्स हो जाएगा पानी के अंदर और सैंड वैसे ही रह जाएगी। अब सैंड जो है थोड़ी देर में पानी में मिक्स तो होने नहीं वाली, तो नीचे आके ठहर जाएगी एक जगह पे, क्या हो जाएगी, सेडिमेंट हो जाएगी, या फिर कहें तो उसका सेडिमेंटेशन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, ऊपर का जो पानी होगा, जो नमकीन पानी होगा, उसको हम निकाल लेंगे दूसरे बीकर में, या फिर कहें तो दूसरे ग्लास में। नीचे की सैंड अलग हो गई आपकी, ठीक है। अब जो पानी बचा अलग से, उसके अंदर नमक है अभी भी, नमक को अलग करना है, वो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे इन्होंने दिखा रखा है, उसे उन्होंने उबाल दिया या फिर कहें तो इवेपोरेट कर दिया पानी को, पानी इवेपोरेट हो गया ऊपर और पानी चला गया अलग बीकर में, और इस केतली में क्या बच गया होगा, खाली नमक। तो हमने अलग कर लिया नमक को और सैंड को, और साथ ही में पानी तो पहले से अलग था ही, वो हमने ही मिक्स करा था। अब देखिए हमारे अगले टॉपिक में बोल रहे हैं कि क्या कोई चीज इन्फिनिटली डिसॉल्व कर सकते हैं पानी के अंदर या किसी भी चीज के अंदर। डिसॉल्व मतलब घुलाना, क्या पानी के अंदर किसी चीज को हम घुलाए जा सकते हैं? तो देख लेते हैं। हम कह रहे हैं कि एक्टिविटी 8 में आप थोड़ा सा नमक ले लीजिए और पानी ले लीजिए। अब पानी का जो ग्लास है उसके अंदर आप नमक मिक्स करना शुरू करिए और करते जाइए, करते जाइए, करते जाइए। एक टाइम आएगा जब नीचे सतह पर जो है नमक जमा हो-, होना शुरू हो जाएगा, तो उस पॉइंट को हम बोल देते हैं पॉइंट ऑफ सैचुरेशन, कि यहाँ पर जो है ना आपका सैचुरेट हो गया है पानी नमक से, ठीक है, कि और ज्यादा अब इसमें नमक नहीं घुल सकता, जितना नमकीन होना था पानी हो चुका, अब जितना भी आप नमक रखेंगे वो नीचे सतह पे जमा होना शुरू हो जाएगा। अब देख लीजिए नेक्स्ट एक्टिविटी बोल रहे हैं एक्टिविटी 9 में कि वही जो आपका, अ, सैचुरेट हो चुका है ना पानी ग्लास के अंदर, उसे आप थोड़ा सा गर्म कर दीजिए।
अब देखिए क्या आप उसमें और ज्यादा नमक ऐड कर पा रहे हैं? तो जवाब है हाँ, आप कर पा रहे होंगे, क्योंकि जब हम गर्म कर देते हैं ना पानी को तो उसमें आप थोड़े से और सब्सटेंस को मिक्स कर सकते हैं हीट कर देने से। अब देखिए एक्टिविटी 10 में क्या बोल रहे हैं कि आप दो ग्लास पानी लीजिए, एक ग्लास पानी में आप नमक भरते हुए चले जाइए और दूसरे ग्लास पानी में आप चीनी भरते हुए चले जाइए, और दोनों कितने कितने चम्मच लिखे वो आप देख लिए, गिनते रहिएगा। तो आप बता दिए इस टेबल में कि सॉल्ट कितने चम्मच आपने भरा उस ग्लास में तो वो पूरा सैचुरेट हो गया, और शुगर आपने कितने चम्मच भरा कि वो सैचुरेट हुआ। तो इससे आपको दोनों में एक डिफरेंस मिलेगा, कोई एक चीज दूसरे से ज्यादा घोली जा सकती होगी, ठीक है। तो मतलब कि जो चीज ज्यादा घोली जा सकती है उसको बोलते हैं हम ज्यादा सोल्यूबल है पानी के अंदर, ठीक है। अब देख लिया आगे ये keywords आपको पता होने चाहिए और यहीं पे आपका चैप्टर खत्म होता है।